नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आप ही के अपने YouTube channel stock market today पे। दोस्तों, आज इस वीडियो में एक ऐसी न्यूज़ की चर्चा करने वाले हैं शायद जो आपको पता हो, बहुत ही कम लोगों को इसके बारे में भी मालूम है और बहुत सारे लोगों तक जब तक ये न्यूज़ पहुंचेगी तब तक हो सकता है बाजार में खलबली मच चुकी हो, बाजार में एक, अ, माहौल अशांति का हो जहां लोग सोच रहे होंगे कि क्या होगा, इस न्यूज़ का इंपैक्ट क्या होगा। दोस्तों, हम बात करने वाले हैं इस न्यूज़ में एक ऐसे sebi के circular के बारे में जो रिटेल ट्रेडर को या तो फायदा पहुंचाने वाला है या नुकसान पहुंचाने वाला है। अब ये जानने के लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा, पर वीडियो को देखने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपसे कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना हो। और हाँ, हम रोज रात को नौ बज के छह मिनट पे मंडे टू फ्राइडे लाइव होते हैं, निफ्टी बैंक निफ्टी के एनालिसिस करते हैं, POST MARKET ANALYSIS करते हैं और आपके बहुत सारे स्टॉक्स लेते हैं। तो प्लीज चैनल पे जरूर आइए, अपने दोस्तों को भी लेकर आइए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, हम ऐसे नियम की बात करें जो sebi ने हाल फिलहाल ही लागू किया है, जिसके ऊपर बाजार की नजर बहुत ही ज्यादा पैनी है। दोस्तों, ये कदम sebi ने आप जैसे हम जैसे छोटे निवेशकों को बचाने के लिए उठाया। मेरा मानना है कि इससे छोटे निवेशक बचने वाले हैं, उनके साथ कोई नुकसान नहीं होने वाला। अभी नियम क्या है? नियम कहता है कि जो लोग बेवजह नकली ट्रेड्स लगा के, जी हाँ, नकली ट्रेड्स लगा के जो बाइंग सेलिंग की विंडो आप देखते हैं, टॉप फाइव बायर सेलर्स आप देखने की कोशिश करते हैं, वहां कभी-कभी आपने देखा होगा कि एकदम से लगातार बहुत बड़ी क्वांटिटी का बायर आ जाता है, गायब हो जाता है, फिर बड़ी क्वांटिटी का सेलर आ जाता है, गायब हो जाता है। बहुत सारे लोग इन बायर सेलर्स को देख के ही ट्रेड करते हैं दोस्तों, और आपके अक्सर नब्बे परसेंट ट्रेड्स इन बायर सेलर्स की वजह से गलत हो जाते हैं। दोस्तों, इसे कहते हैं धोखा देना। sebi नहीं चाहती कि कोई भी आदमी, कोई भी इन्फ्लुएंशियल इन्वेस्टर या ट्रेडर बाजार में आके रिटेलर्स को धोखा दे या बाजार को डिस्गाइज करने की कोशिश करे। दोस्तों, ऐसे लोगों के ऊपर लगाम लगाई जा रही है। मैं बात कर रहा हूं sebi की न्यूज की। चलिए न्यूज चैनल के ऊपर आपको लेके चलते हैं। हम न्यूज कर रहे हैं बिजनेस स्टैंडर्ड में आई इस न्यूज की जो आपके सामने है दोस्तों, इसको कोई भी एक्सेस कर सकता है। SEBI cracks down on the pseudo buy and sell orders designed to deceive. जी हाँ, डिजाइन टू डिसीव मतलब धोखा देने के लिए अगर ये ऑर्डर्स लगाए जा रहे हैं तो इसके ऊपर लगाम लगाई जाएगी। दोस्तों, इस न्यूज को आप चैनल पे देख सकते हैं। चलिए थोड़ा सा पोस्टमार्टम कर लेते हैं कि इस न्यूज का एग्जैक्ट मतलब क्या है, समझने की कोशिश कीजिए। इस न्यूज को पढ़ के देखते हैं इस न्यूज में क्या लिखा है। The Securities and Exchange Board of India SEBI has trained its gun on spoofing and code stuffing stock market jargon for pseudo buy or sell orders aimed at deceiving the other traders. लोगों को धोखा देने के लिए गए लगाए ऑर्डर्स के ऊपर लगाम लगाई जाएगी। दोस्तों, अब इससे होगा क्या? क्या लिक्विडिटी खत्म हो जाएगी? क्या बाजार से वॉल्यूम्स ड्राई आउट हो जाएंगे? देखने की कोशिश करते हैं। अगर इस न्यूज को थोड़ा सा नीचे जाके देखने की कोशिश करें तो समझ में आएगा कि ये एग्जैक्टली है क्या। देखिए, sebi ने इसको तीन पैरामीटर्स में डाला है। यहां से देखने की कोशिश कीजिए, NSE has issued three parameters to flag off such practices. कौन-कौन सी प्रैक्टिसेस हैं?
These include high order to trade ratio, मतलब ऑर्डर ज्यादा लगाए जा रहे हैं और उसके कंपैरिजन में ट्रेड कितना पड़ रहा है, इसको पहली कैटेगरी में डाला जाएगा। दूसरा है high instances of order modifications, मतलब बहुत ज्यादा लोग ऑर्डर को मॉडिफाई करते चले जाते हैं, लगाया फिर मॉडिफाई किया, लगाया फिर मॉडिफाई किया, मतलब कभी ऊपर किया 10 पैसे, कभी 20 पैसे नीचे किया। लोगों को लगता रहता है कि यहाँ तो बहुत सारे बायर आ रहे हैं, बहुत सारे सेलर आ रहे हैं, और लगता है कभी-कभी ऑपरेटर अपना माल चिपका के चला जाता है, लोग फंस जाते हैं। रिटेलर्स को बचाने की मुहिम है दोस्तों। उसके बाद and third category, lower order execution priority due to frequent modification, मतलब आपने ऑर्डर जितने लगाए उसके मुकाबले में जब आप ऑर्डर को मॉडिफाई कर रहे हैं उनका कंपैरिजन किया जाएगा। दोस्तों ये तीन कैटेगरी को देखा जाएगा और इसके बेसिस पे it will be considered as one instant count. अगर जो भी एक्टिविटी का समझ में आएगी उसको नंबर 1 दे दिया जाएगा। और based on the count of instances, जितनी गलतियां, जैसे महाभारत में भगवान श्री कृष्ण ने शिशुपाल की 100 गलतियां माफ की थी, यहां पे sebi देखेगी कि उसको कितनी गलतियां माफ करनी है। Based on the count of instances over a period of 20 trading days, 20 दिन तक लगातार उसके इंस्टेंसेस को देखा जाएगा कि वो ट्रेडर बार-बार क्या कर रहा है, कितनी बार ऑर्डर लगा रहा है, कितनी बार मॉडिफाई कर रहा है, उसके मुकाबले में ट्रेड कर भी रहा है कि खाली नकली ट्रेडर ऑर्डर डाल रहा है, नकली मॉडिफिकेशंस करने में लगा हुआ है, देखा जाएगा। और exchanges will determine the penalty, इसके ऊपर पेनल्टी लगाई जाएगी। पेनल्टी क्या क्या हो सकती है इसे देखने की कोशिश करें। काउंट एक्सीड्स, देखिए यहां से हाईलाइट कर रहा हूं, काउंट एक्सीड्स 99, 99 से ज्यादा गलतियां होंगी। देखिए शिशुपाल की गलतियां 100 माफ हुई थी। 99 on a rolling 20 trading day basis the client और a broker trading will be face trading disablement for 15 minutes, 15 minute के लिए उसकी ट्रेडिंग को डिसेबल कर दिया जाएगा। Any additional instances of repetitive violation on the consecutive trading days will lead to trading disablement for 15 more minutes up to a maximum of 2 hours, मतलब 2 घंटे तक की ट्रेडिंग को हॉल्ट पे डाला जाता है, वो ब्रोकर या वो क्लाइंट ट्रेड नहीं कर पाएगा। This is a positive for retail traders. जी हाँ दोस्तों, रिटेल ट्रेडर्स के लिए बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है, वॉल्यूम्स नहीं जाएंगी, जो रियल ट्रेडर्स हैं वो बाजार में रहेंगे। तो जो लोग ऐसी वीडियोस बना रहे हैं जो आपको बता रहे हैं कि वॉल्यूम्स ड्राई आउट हो जाएंगी, नहीं होंगी दोस्तों। दोस्तों ऐसी वॉल्यूम्स का लेके आप क्या करेंगे जहां पे नकली ट्रेडर हो, ऑपरेटर ज्यादा हो, गलती से ट्रेड को दिखाया जा रहा हो, गलत ट्रेड दिखाया जा रहा हो, गलत वॉल्यूम्स दिखाई जा रही हो या गलत बायर सेलर दिखाई जा रहे हो। दोस्तों रिटेल को बचाने के लिए sebi के हर नियम की मैं सराहना करता आया हूं। मुझे हर नियम के पीछे sebi का धोखा नहीं, sebi की जागरूकता दिखाई देती है। sebi चाहती है कि रिटेल ट्रेडर कभी भी फंसे नहीं। हाल ही में जब मार्जिन्स को बढ़ाया गया था और कहा गया था कि आने वाले टाइम के अंदर में 100% मार्जिन्स आपको एफ एंड ओ में रख के काम करना होगा, तो इसमें कुछ भी गलत नहीं है दोस्तों, आपको बचाया जा रहा है, आपको गलत ट्रेडिंग आदतों से बचाया जा रहा है। ऐसी कौन सा बिजनेस है दोस्तों जो उधार पे चलता है? जब उधार पे बिजनेस नहीं सर्वाइव करते, बड़े-बड़े बिजनेसमैन डूब जाते हैं, तो आप कैसे बचेंगे दोस्तों? उधार का मतलब है जब इंट्राडे की लिमिट्स लेके काम कर रहे हैं, बहुत सारी लिमिट्स लेके आप काम करते हैं, इरेटिक ट्रेडिंग करते हैं दोस्तों, पैसा आखिर में बर्बाद हो जाता है, घर लुट जाते हैं, लोगों की जिंदगी बर्बाद हो जाती है। दोस्तों sebi चाहती है कि हर ट्रेडर जागरूक बने, जिम्मेदार बने और डिसिप्लिन्ड बने। दोस्तों मनी मैनेजमेंट करके ट्रेडिंग कीजिए। ट्रेडिंग करना बुरा नहीं है, बट एक्सेसिव और इंपल्सिव ट्रेडिंग करना बुरा है। दोस्तों, दोस्तों स्विंग ट्रेडिंग में मजा कीजिए, स्विंग ट्रेडिंग सीखने की कोशिश कीजिए। स्विंग ट्रेडिंग में जितना पैसा है शायद कहीं नहीं है। I hope आपको मेरा मैसेज मिल गया होगा और इस नए नियम को समझने में आपको आसानी होगी। मिलते हैं किसी नई वीडियो में। Thank you so much for watching this video. Take care, bye bye, जय हिंद।